आपने भी देखा होगा स्टेप फार्मिंग करते हैं ताकि जो है वो थोड़ा बहुत तो मतलब इतना ना सही, क्योंकि वहां पर ना कंकड़ पत्थर मिट्टी में बहुत होते हैं, है ना। जिस फ्रूट या वेजिटेबल में वाटर की क्वांटिटी ज्यादा पाई जाती है वो सारे के सारे जैद क्रॉप्स में काउंट होंगी, वो कल्टीवेशंस, वो फसलें जैसे कि कुकुम्बर हो गया या फिर वाटरमेलन हो गया, राइट, मस्क मेलन हो गया। तो निटिंग क्या होता है, वो जो स्वेटर वगैरह बुनते हैं, पॉटरी का काम होता है। तो अगर मैन ने पॉट बनाया है तो वो उसको आग में पकाने का काम किया करती थी, पकाने के काम में फिर उसमें जो भी थोड़ी बहुत वो आर्ट वगैरह करनी होती, डिजाइन बना होता, तो वो दोनों मिलकर बनाया करते थे। Hello student, welcome back to Humanities Adda247. This is Anita Sharma, your history mentor. Student, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री का chapter 8, जिसका नाम है Peasants Zamindars And The State. इस पूरे चैप्टर को हम एक ही वीडियो के अंदर समझने वाले हैं, इसी वीडियो के अंदर समझने वाले हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और अगर आपको किसी भी टाइप की वीडियो देखनी है, फॉर एग्जाम्पल आपको टॉपिक वाइज वीडियो देखनी है, या फिर आप वन शॉट देखना चाहते हो, या फिर इसके एमसीक्यूज करना चाहते हैं, या फिर एनसीईआरटी सॉल्यूशन, मैप क्वेश्चन, आपको ईच एंड एवरीथिंग सब कुछ आपको इसी चैनल पर मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा, इससे आपको पता चल जाएगा कि मैम की क्लास कब कब होने वाली है, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा ये चैप्टर जिसका नाम है Peasant Zamindar And The State, right. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसके इंट्रोडक्शन पार्ट पर बात करते हैं। तो देखो क्या हो रहा था कि अगर हम बात करें 16 और 17 सेंचुरी की, ठीक है, तो 16 और 17 सेंचुरी में आप देखोगे ना कि पहले के टाइम में लोग क्या करते थे, एग्रीकल्चर में बहुत ज्यादा बिजी होते थे। लेकिन धीरे धीरे चीजें डेवलप होंगी तो ये सिटीज की तरफ जो है वो लोग मूव ऑन कर जाएंगे और सिटीज की तरफ आकर के अलग अलग एक्टिविटीज किया करेंगे। लेकिन अगर हम बात करें किसकी, अग्रेरियन सोसाइटी की या रूरल एरियाज की, तो ज्यादातर लोग जो है वो एग्रीकल्चर में बिजी हुआ करते थे। अब यहां पर दिया हुआ है कि करीब करीब 85% जो लोग थे, पॉपुलेशन थी इंडिया की, वो क्या करती थी, गांव में रहा करती थी, और जो गांव में रहते थे वो मोस्टली जो है वो एग्रीकल्चर किया करते थे। तो आप एक मोटा मोटा सा अंदाजा लगा सकते हो कि 100% में से 85% जो कि रूरल पॉपुलेशन थी, जो कि विलेज एरियाज में रहती थी, तो वो मोस्टली बेस्ड हुआ करती थी किस पर, एग्रीकल्चर पर। तो बोथ the peasant, अब इस एग्रीकल्चर में पीजेंट्स यानी कि फार्मर्स, ठीक है, पीजेंट्स यानी कि फार्मर जो होते थे, और लैंड जो लैंडेड एलिट्स होते थे, मतलब लैंड होल्डर्स होते थे, जैसे जमींदार वगैरह होते थे, तो इन दोनों के ही, देखो जमींदार की तो जमीन होती थी, लैंड होती थी, और पीजेंट्स जो होते थे ना उनकी जमीन पर, उनके उनके जमीनों पर काम किया करते थे, खेतीबाड़ी किया करते थे। तो दोनों का रिलेशन होगा ना, और जो भी प्रोडक्शन निकलेगा तो आपस में उसको शेयर कर लिया करेंगे, बांट कर बांट लिया करेंगे। तो इसमें बताया गया है कि both the peasant and the landed elite were involve in the agriculture production. तो ये एग्रीकल्चर प्रोडक्शन में दोनों ही दोनों के ही जो है वो पार्टिसिपेशन होगी, and the claim right to share of the production. और जितना की प्रोड्यूस निकलेगा, जितना प्रोडक्शन निकलेगा ग्रेन्स का, तो वो क्या करेंगे, आपस में उसको बांट लेंगे, शेयर कर लेंगे। This created a relationship. अब ये दोनों का, पीजेंट्स और फार्मर का जो रिलेशन है वो कैसा होगा, फ्रेंडली होगा, है ना, कॉपरेशन वाला होगा, साथ साथ में होगा कॉपरेशन, कॉपरेशन कंपटीशन, कंपटीशन भी तो होगा ना कि कौन जमींदार अपने uh, खेतों में कितनी ज्यादा फसल उगवा सकता है या उसका कितना अच्छा प्रोडक्शन निकलवा सकता है। तो इस तरह से ना एक कंपटीशन, एक होड़ भी लग जाएगी सोसाइटी के अंदर, कौन कितना अच्छा प्रोडक्शन निकालेगा। तो इसी के बेस पर ही क्या होती है, वहां पर डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाती है। तो इनका जो रिलेशन होगा वो कैसा होगा, कॉपरेशन का होगा, दोनों मिलकर काम कर रहे थे, कॉम्पिटिशन का भी होगा, आसपास के जो पीजेंट्स दूसरे होते हैं या दूसरे लैंडलॉर्ड्स होते हैं उनसे कंपटीशन किया जाएगा, कौन कितना प्रोड्यूस निकालता है। और साथ साथ में कई बार सिचुएशन ऐसी भी हो जाती थी कि कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन हो जाती थी, झगड़े भी हो जाया करते थे दोनों के बीच में, right. Some of these agrarian relationship made the rural. अब इसी तरह की ये जो अगेरियन रिलेशनशिप देख रहे हो ना, इसी तरह के जो रिलेशनशिप देख रहे हैं, जिनके पास ज्यादा लैंड होगी वही लोग अब क्या करेंगे, ये बनाएंगे रूरल जो सोसाइटी होगी यही बनाएंगे। जिनके पास लैंड ज्यादा होगी, पावर ज्यादा होगी उसके, उनके पास भी, ठीक है, पावर ज्यादा होगी, पैसा ज्यादा होगा, लैंड ज्यादा होगी, तो कहने का मतलब एक तरीके से वो राजा बनेगी नहीं, इन्हीं में से ही जो लोग होंगे वही रूरल सोसाइटी को फॉर्म करेंगे, राइट। चलिए नेक्स्ट हम मूव ऑन करते हैं। तो नेक्स्ट क्या कहता है, नेक्स्ट पर हम बात करेंगे इंट्रोडक्शन पर। तो इंट्रोडक्शन के आगे वाले पार्ट पर हम करेंगे एट द सेम टाइम. अब इसी टाइम की बात करते हैं, agencies from the outside also entered to the rural world. अब ये क्या करेंगे, ये जो सोसाइटी, ये जो एजेंसीज बताई मैंने, कौन सी एजेंसीज, ये जो एलीट फैमिलीज होंगी या फिर जो जमींदार होंगे जिनके पास लैंड भी होगी, पावर भी होगी, पैसा भी होगा, यही लोग क्या करेंगे, आगे चल करके राजा बन जाएंगे। अब इन्हीं जैसी एजेंसीज में से ही एक होगा Mughal state, which derived the bulk of its income from the agrarian production. अब ये क्या करेंगे, ये जितना गांव के अंदर में प्रोडक्शन होगा ना, ज्यादा से ज्यादा लोग क्या करेंगे, लोग एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन निकालेंगे अपने अपने खेतों में, बहुत ज्यादा से ज्यादा एग्रीकल्चर क्या करेंगे ताकि उनको प्रॉफिट हो। यही होगा ना। अब हर कोई बिजनेसमैन ये चाहता है कि उसकी कंपनी में बहुत अच्छा सा प्रॉफिट हो। तो पहले भी तो ऐसे ही हुआ करता था, जमींदारों के पास जमीन हुआ करती थी, तो हर कोई जमींदार ये चाहता था कि मेरी खेती, मेरे खेतों में सबसे ज्यादा अनाज हो, सबसे ज्यादा प्रोडक्शन निकले, ताकि मैं दूसरों को कंपीट कर सकूं, राइट, और मुझे ज्यादा ज्यादा प्रॉफिट हो। अब प्रॉफिट कौन लेकर जाएगा, यही तो लोग होंगे ना, ये लैंडलॉर्ड्स ही तो होंगे। तो एजेंट ऑफ द स्टेट, अब ये जो स्टेट के एजेंट होंगे, एजेंट कौन होते हैं, जो राजा के एजेंट होंगे, जो आ, कौन करेंगे, रेवेन्यू कलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो इनमें से रेवेन्यू एक्सेसर और उसके बाद एसेसर्स, उसके बाद कलेक्टर्स होंगे, रिकॉर्ड कीपर्स होंगे, यही तो होंगे ना राजा के एजेंट्स, यही तो होंगे। कोई लैंड रिकॉर्ड जो है वो बनाएगा कि किसके पास कितनी जमीन है, ये बनाएगा कि किसने कितना प्रोडक्शन निकला है, किसके खेतों में कितना प्रोडक्शन जो है वो आया है, इस तरह का रिकॉर्ड रखेंगे। और यही फार्मर से, पीजेंट से ये क्या करेंगे, टैक्स कलेक्ट करेंगे, क्लियर हो गया? ये कौन होंगे? राजा के एजेंट होंगे। अब बहुत सारी ऐसी क्रॉप्स होंगी जिनको ग्रो करके वो सेल किया करते थे। सेल होगी तो ट्रेड होगा, ठीक है, ट्रेड होगी तो उनके पास मनी आएगी, मनी होगी मार्केट बनेगी। तो इस तरीके से ना आप देख रहे हो कि किस तरह से विलेज एरिया में धीरे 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 डेवलपमेंट होगी इन्हीं एक्टिविटीज के बिहाफ पर। अब बात करते हैं किसकी आगे, peasants and the agriculture production. अब पीजेंट और एग्रीकल्चर प्रोडक्शन में देखो, जो एग्रीकल्चर की बेसिक यूनिट होती है वो क्या होती है? विलेज होती है, ठीक है। तो बेसिक यूनिट क्या हो गई? विलेज हो गई। ज्यादातर जो खेती वेती होती है वो गांव के अंदर ही होती है। तो एग्रीकल्चर की जो बेसिक यूनिट है, फाउंडेशन है, जहां से बेस तैयार होता है, बेसिक यूनिट सबसे छोटी इकाई को क्या बोलेंगे हम? विलेज बोलेंगे। Who perform the mainful the seasonal task, जो क्या करेगी? सीजनल टास्क को कंप्लीट करेगी। अब ये सीजनल टास्क क्या होते हैं? जैसे कि कोई खेतों में अगर काम करता है, कोई फार्मर है, तो वो अपने खेतों में प्रोडक्शन uh, करने के लिए, प्रोडक्शन ज्यादा ज्यादा अच्छी करने के लिए उसको बहुत सारी एक्टिविटीज करनी पड़ती है। उन्हीं एक्टिविटीज में कुछ बताया गया है कि जैसे टिलिंग the soil, मतलब सॉइल को क्या करेंगे? टिल करेंगे, मतलब प्लो करेंगे। खेतों में जैसे हल चलाएंगे तो प्लो होगा ना, तो फिर प्लो करने के बाद में फिर उसको सीड्स को सो करेंगे, स्प्रेड करेंगे, बीजों को बिखेरेंगे, फिर उसमें इरिगेशन करेंगे। इरिगेशन करेंगे तो इस तरह से उनकी जो, उनका जो प्लांट होगा, उनकी जो फसल होगी धीरे धीरे ग्रो करती चली जाएगी और ग्रो करेगी। जब वो फसल पक कर तैयार हो जाएगी फिर उसको हार्वेस्ट करेंगे। हार्वेस्ट करेंगे तो फिर उनके पास जो प्रोडक्शन आएगा उनको क्या करेंगे? सेल करते रहेंगे। इस तरीके से डील होगी, ट्रेड होगा और ये सारी चीजें होती रहेंगी। तो मैंने क्या कहा, ये जो पीजेंट्स वगैरह होते थे ये आ, क्या करते थे? सीजनल टास्क करते थे। तो पहले क्या करेंगे? खेतों को जोतेंगे, उसके बाद बीज को सो करेंगे, फिर हार्वेस्ट करेंगे जब ये पक जाएगी। तो ये एक्टिविटीज कौन सी है जो फार्मर करते हैं अपने खेतों में। नेक्स्ट हम मूव ऑन करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो स्लाइड में हम पढ़ेंगे कि production agro based good. Agro based क्या होता है? एग्रो बेस्ड का मतलब होता है जो कृषि पर आधारित होते हैं, ठीक है। तो अब ये कौन कौन से हो गए? अब हमने एग्जाम्पल लिया है एग्रो बेस्ड का, जैसे शुगर है, या फिर हम क्या करेंगे, इडेबल ऑयल्स है। अब शुगर के लिए क्या पड़ेगा? गन्ना उगाना पड़ेगा, शुगर केन होता है, उसी से ही चीनी बनती है। दूसरा अगर हम बात करें जो घरों में हम इडेबल ऑयल्स यूज करते हैं, सरसों का तेल यूज करते हैं, कोकोनट ऑयल यूज करते हैं, या फिर और मूंगफली का तेल है, बहुत सारे ऐसे ऑयल है ना जो हम खाने में उसमें यूज करते हैं। इस तरह की प्रोडक्शन क्या कहलाएगी? एग्रो बेस्ड जो है वो प्रोडक्शन कहलाएंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि देखो इनके प्रोडक्शन के लिए ना काफी सारी मतलब अलग अलग तरह की जमीन होती है। एक तो हो गई आपकी प्लेन एरिया में जो खेतीबाड़ी करते हैं उनका एक अलग ही जो है वो टास्क होता है, उनका एक अलग ही प्रोसेस होता है, तो इजीली कर देते हैं। एक हिली एरियाज होता है, एक आपका ड्राई एरिया होता है, एक आपका फॉरेस्ट्री एरिया होता है। तो उसमें ना जिस हिसाब से या जिस उसकी सॉइल की फर्टिलिटी होगी उसी हिसाब से उसमें खेती की जाएगी और उसी हिसाब से उसमें प्रोडक्शन निकलेगा। तो the varied topography of the agrarian society. अभी जो अगेरियन सोसाइटी होगी इनके पास किस किस तरह की लैंड होगी, जैसे देखो large tracts the dry land. अब कुछ एरियाज वहां ऐसे होंगे जहां पर जो ड्राई एरिया कहलाएंगे, ठीक है, एरिड जोन होगा। कहने का मतलब ये कि बहुत ज़्यादा ना वहाँ पर मिट्टी में मॉइस्चर नहीं होगा, मतलब उसमें नमी नहीं होगी, वो सूखा सूखा रहेगा। फॉर एग्जाम्पल कि आपने राजस्थान की तरफ ले लिया, वहाँ पर ड्राइनेस बहुत ज़्यादा है, इरिगेशन के रिसोर्सेज कम होते हैं, इसीलिए वहाँ पर ना क्या करते हैं कि अब तो गवर्नमेंट ने बहुत इंतजाम कर दिए हैं इरिगेशन के लिए, लेकिन पहले जो है वो बहुत ही ड्राई लैंड हुआ करता था और उसमें इतनी अच्छी प्रोडक्शन नहीं निकलती थी, तो लोगों को, पीजेंट्स को वहाँ पर खेती करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती थी। तो मैंने क्या बताया, varied topography of the agrarian society. Agrarian society के पास में किस किस तरह की, मतलब कहाँ कहाँ पर ये अग्रेरियन सोसाइटी होगी, तो ये लैंड जो ड्राई एरिया है वहां पर भी होगी। दूसरा कहता है कि हिली रीजन, तो हिली रीजन में मतलब जो हिल्स वगैरह पर रहते हैं, पहाड़ों पर रहते हैं, वो अपने तरह की एग्रीकल्चर करते हैं, ठीक है। आपने भी देखा होगा स्टेप फार्मिंग करते हैं, ताकि जो है वो थोड़ा बहुत तो मतलब इतना ना सही, क्योंकि वहां पर ना कंकड़ पत्थर मिट्टी में बहुत होते हैं, है ना, तो उस पर जो वो होती है प्लो करना होता है वो बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, बहुत मेहनत का काम होता है। ऐसा नहीं कि प्लेन एरिया की तरह वहाँ पर जो है वो ट्रैक्टर्स वगैरह चला दिए जिसकी वजह से बहुत अच्छी वो प्लेन एरिया की तरह प्रोडक्शन बहुत अच्छा देगा। वहां पर बहुत देखभाल करके जो है वो एग्रीकल्चर की जाती है। तो ये क्या हो गया, हिली एरियाज हो गई। मोर फर्टाइल कौन से होंगे, यहाँ पर वो होंगे प्लेन एरियाज की बात कर रहे हैं, ठीक है, प्लेन एरियाज की बात कर रहे हैं। तो वो जो प्लेन एरिया होगा कंपैरेटिव टू इसके और इसके वो ज़्यादा फर्टाइल होगा। नेक्स्ट आता है फॉरेस्ट्री एरिया होगा। अब फॉरेस्ट एरिया वो होता है जो बुशी एरिया होता है, जहाँ पर प्लांट जो ट्रीज होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं, पहले उनको क्लियर किया जाएगा तब जाकर फिर उनमें कल्टीवेशन की जाएगी, राइट। तो ये फॉरेस्ट्री एरिया हो गया, ठीक है। अब हम बात करते हैं किसकी, आगे की बात करते हैं। तो आगे क्या आ जाएगा, आगे आ जाएगा सोर्सेज। अब हमें इस तरह की कि 16 और 17 सेंचुरी में ये कैसे कैसे एग्रीकल्चर किया करते थे, क्या प्रोडक्शन निकलता था, कौन कौन से रेवेन्यू रिकॉर्ड्स बनाए गए, राइट। तो इस तरह की हमें सारी इंफॉर्मेशन कहाँ से मिलती है, तो ये मिलती है हमें वहाँ की टेक्स्ट बुक से। मतलब उस टाइम में जो भी रिकॉर्ड बुक होती थी या जो भी कुछ उसमें कुछ लिखा होता था, फॉर एग्जांपल आईने अकबरी हमें बहुत कुछ बताती है कि मुगलों के टाइम में, खास करके अकबर के टाइम में लोग किस तरह से फार्मिंग किया करते थे और फार्मिंग के चलते कितना प्रोडक्शन होता था, कितना उन पर टैक्स इम्पोज किया हुआ था। तो इस तरह की सारी जो इन्फॉर्मेशन हमें ज़्यादातर आईने अकबरी से मिलती है। अब हम बात करते हैं सिक्सटीन और सेवनटीन सेंचुरी की बात करते हैं। तो सिक्सटीन और सेवनटीन सेंचुरी में ये जो अगेरियन सोसाइटी है इसके बारे में हमें कहाँ कहाँ से पता चलता है, तो मैंने क्या बताया अभी, आईने अकबरी से पता चलता है। तो ये आईने अकबरी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रही है उस टाइम में, यानी कि पास्ट में एग्रीकल्चर कैसे हुआ करती थी, खास करके मुगलों के टाइम में, तो इसमें बताया गया है आईने अकबरी में। दूसरा होता है रेवेन्यू रिकॉर्ड से पता चलता है, जो हमें गुजरात, महाराष्ट्र और राजस्थान से मिले हैं। तीसरा पता चलता है कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो हर चीज का रिकॉर्ड रखा करती थी, है ना, और उनकी रिकॉर्ड बुक से उनके जहां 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 भी हमें रिकॉर्ड्स मिले उनसे पता चलता है कितना प्रोडक्शन कहाँ कहाँ से होता था और कैसे होता था। सारी चीजें हमें यहाँ से मिलती हैं। नेक्स्ट अब बात करते हैं हम किसकी, source reconstruct the agrarian society of the sixteen and the seventeen century. तो आईने अकबरी हो गया। आईने अकबरी एक ऐसा सोर्स हमारे हाथ लगा जो कि ये बताता है कि one of the most important chronicles was Ain e Akbari, right. Ain e Akbari authored by the, तो आईने अकबरी को किसने लिखा था, ये हर बार क्वेश्चन आता है। आईने अकबरी को लिखा था किसने, आ, अबू फजल ने, ठीक है। तो अबू फजल कौन थे, ये अकबर के कर्टियर थे जिन्होंने आईने अकबरी को लिखा था। अकबरनामा का ये थर्ड पार्ट है, ठीक है, अकबरनामा का ये थर्ड पार्ट है क्या, जिसका नाम है आईने अकबरी। बात करते हैं नेक्स्ट पर, तो नेक्स्ट क्या आता है, benefits agrarian history of the sixteen and seventeen century. अब ये जो इनके बेनिफिट्स का मतलब क्या होता है, फायदे होते हैं। तो benefits, benefit agrarian history of, किसके बेनिफिट बता रहा है बच्चे, बेनिफिट्स अगेरियन हिस्ट्री मतलब अगेरियन के, ठीक है। अगेरियन की हिस्ट्री को जानने के लिए हमें ये जो सोर्सेज मिले, हमें आईने अकबरी मिल रही, रिकॉर्ड बुक मिली, हमें कहाँ कहाँ से रिकॉर्ड्स मिले, हमें गुजरात, हरियाणा और राजस्थान से मिले। इसके अलावा सिक्सटीन और सेवनटीन सेंचुरी में हमें जो रिकॉर्ड मिले उनसे ये भी पता चलता है कि पीजेंट्स किस तरह से फार्मिंग किया करते थे। All these sources record the intensities of the conflict between the peasant. तो अभी हमने थोड़ी देर पहले क्या पढ़ा है चैप्टर की स्टार्टिंग में कि इनके बीच में ऐसे रिलेशन हुआ करते थे जो फ्रेंडली भी थे, कॉम्पिटेटिव भी रहा करते थे इनके रिलेशनशिप में, और साथ साथ में इनमें झगड़े की भी स्थिति कभी-कभी पैदा हो जाया करती थी। तो अगर हम बात करते हैं किसकी, कि these resources record, in record में हमें यह भी पता चलता है कि कई बार पीजेंट्स और जमींदार और स्टेट के बीच में, तीनों के बीच में क्या होता था, कई बार झगड़े की भी सिचुएशन हो जाती थी। जैसे आ, किसी ने मान लो उनका एरिया इतना है, ठीक है, उनका जो एरिया है, जमीन का एरिया है वो इतना है, ठीक है। अब किसी दूसरे फार्मर ने इसकी थोड़ी सी जमीन जो है वो यहां तक की ले ली, अब इसका हिस्सा इतना हो गया, इसकी तो थोड़ी सी माइनस हो गई ना, और इसकी क्या हो गई, प्लस हो गई, इसकी माइनस हो गई। तो कई बार ऐसा भी होता था कि जमीन को लेकर के झगड़ा हो जाता था। कई बार ऐसे भी होता था कि फसल जो है वो अगर मान लो किसी के खेतों में कोई एनिमल चला गया है या उसके खुद के एनिमल होते थे, अगर वो दूसरों के खेतों में जाकर के उसकी फसल खराब कर दी तो तुमने तुमने तुम्हारे पशुओं ने हमारी सारी की सारी फसल जो है खराब कर दी, अब तुम्हें इसका भुगतान करना पड़ेगा। तो इस तरह से ना वो बढ़ते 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 वो झगड़ा और बढ़ जाया करता था, राइट। और इसकी वजह से स्टेट को वो रेवेन्यू नहीं दे पाते थे। तो स्टेट भी तो इनके लिए एक तरह से रिस्पॉन्सिबल होगा ना कि अगर स्टेट अच्छी तरीके से कोई इंतजाम करते हैं तो ये सिचुएशन झगड़े की होती नहीं। तो तीनों के बीच में आप देख रहे हो ना ट्रायंगल बन गया है ये, राइट। तो ऊपर क्या है, ऊपर स्टेट है, ठीक है, एक तरफ कौन है, एक तरफ जमींदार है, दूसरी तरफ कौन है, पीजेंट है। तो पीजेंट से ये क्या करेंगे, जमींदार टैक्स लेंगे और टैक्स लेकर के स्टेट को देंगे। जब ये टैक्स नहीं देगा तो कहीं ना कहीं स्टेट का भी तो लॉस होगा ना। तो इस तरीके से ये तीनों में बताया गया है।
अब बात करते हैं हम किसकी आगे की, तो आगे बात करेंगे हम पीजेंट्स एंड their land. अब जो किसान होते थे उनकी लैंड के बारे में बात करेंगे, ठीक है, किस तरह की लैंड हुआ करती थी उनकी। तो the term most frequently use to, to denote a peasant where the a peasant को मुगल uh, काल में क्या कहा जाता था? मुगलों के टाइम पीरियड में पीजेंट्स को रैयत कहा जाता था बच्चे, ठीक है, क्या कहा जाता था? रैयत कहा जाता था। और जो रैयत जो है वो रायात का क्या है? रियाज का प्लूरल है, ठीक है। उसके बाद इनको मजूरियन भी कहा जाता है, किसान भी कहा जाता है और एसएमईज भी कहा जाता है। क्लियर? ये तीनों बातें याद रखना, वन मार्कर में क्वेश्चन आएगा। नेक्स्ट बात करते हैं कि पीजेंट्स कितने टाइप के होते थे। अभी हमने यहाँ पर क्या किया, पीजेंट्स एंड their land. तो पहले हम बात करेंगे कि पीजेंट्स भी तो दो तरह के होते हैं ना। पीजेंट्स एक तो वो होते हैं जिनके पास खुद की अपनी लैंड होती है और एक पीजेंट्स वो होते हैं जो दूसरों के खेतों में जाकर काम किया करते हैं। तो ये आपको थोड़ा सा आइडिया पहले की एक्सप्लेनेशन में लग गया होगा। तो there were the two kinds of peasant. तो फर्स्ट पे हम बात करेंगे खुद खास्ता की। खुद खास्ता वो होते हैं जिनके पास अपनी खुद की लैंड होती है, जिनके पास अपनी खुद की लैंड होती है। तो they, they were they were resident of the village in in which they held their land. मतलब कि सेम गांव में उनका रेजिडेंशियल एरिया भी होगा, मतलब रेजिडेंट भी होगा, उनका घर भी होगा, उसी गांव में उनकी खेती बाड़ी भी होगी, मतलब उनकी उनके खेत भी होंगे। तो वो उनको क्या कहा जाएगा? खुद खास्ता। खुद का मतलब स्वयं हो गया, मतलब खुद का अपना। तो अपना वहां पर एक ही सेम ही गांव में उनका घर भी होगा और खेत भी होंगे। उसके बाद आता है पाही खास्ता। पाही खास्ता कौन होंगे? पाही खास्ता वो होंगे जो दूसरों के खेतों में जाकर काम किया करते हैं, ठीक है। तो वो अलग गांव से होंगे, मतलब किसी दूसरे गांव के पीजेंट्स होंगे और वो किसी दूसरे गांव में जाकर के दूसरों के खेतों में काम किया करेंगे। उसको क्या कहेंगे? उनको कहेंगे पाही खास्ता, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट हम मूव ऑन करते हैं। तो काइंड्स ऑफ पीजेंट्स, अभी कितने तरह के पीजेंट्स होंगे, जैसे कि अभी हमने बात करी खुद खास्ता और पाही खास्ता, दो तरह के पीजेंट्स होते हैं। अब इनकी आगे की जो सिचुएशन होगी वो कैसी होगी देखना। तो गुजरात की बात करते हैं हम। गुजरात में peasants possessing about the six acre of land were considered था। गुजरात की साइड में अगर हम बात करें तो जिनके पास में छह एकड़ जमीन होती थी उसको बहुत रिच माना जाता था, बहुत बड़ा जमींदार माना जाता था। किसकी बात हो रही है ये? गुजरात की बात हो रही है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें किसकी, बंगाल की, तो बंगाल में जिसके पास फाइव एकड़ जमीन होती थी तो उसको अपर लिमिट का माना जाता था, ठीक है, कि भाई ये ऊंचा है, मतलब इसका जो स्टेटस है वो बाकी के कंपैरेटिवली बहुत ऊंचा है जिनके पास लैंड होती थी। और अगर हम बात करें किसी किसी के पास एक या दो एकड़ जमीन होती थी तो उसको एवरेज माना जाता था। और अगर हम फोर्थ की बात करें, फोर्थ कैटेगरी की, वो होते थे जिनके पास लैंड होती ही नहीं थी, वो वाले लैंडलेस पीपल होते थे, राइट। तो हमने कितनी कैटेगरी बात करी, हमने चार कैटेगरीज की बात करी। गुजरात की साइड में जिनके पास छह एकड़ जमीन होगी उनको बहुत ही ऊपर समझा जाएगा। बंगाल की साइड में जिनके पास पांच एकड़ जमीन होगी वो अपर लिमिट समझा जाएगा।
और एवरेज जो होंगे उनके पास एक या दो एकड़ जमीन होगी कि भाई ठीक है इनके पास जमीन है, ठीक ठाक से हो जाएगा, एवरेज उनको पीजेंट कहा जाता है। फोर्थ कैटेगरी में जो लैंडलेस होंगे, जिनके पास बिल्कुल भी लैंड नहीं होगी, उनको लैंडलेस की कैटेगरी में रखा जाएगा, लैंडलेस पीपल यानी कि पीजेंट्स की कैटेगरी में रखा जाएगा। Cultivation was based on the principle of the, अभी जो कल्टीवेशन होगी ना, कल्टीवेशन का मतलब फसल, तो was based on the principle of the individual ownership. अब ये जो कल्टीवेशन होगी ना वो इंडिविजुअल ऑनरशिप के बिहाफ पर होगी। जैसे इंडिविजुअल ऑनरशिप का मैं बताती हूँ क्या होता है कि peasant bought and the sold their land like the other property owner. जैसे मान लो मेरे पास जमीन है, ठीक है, अब मैं अपनी जमीन पर, मेरा पूरा राइट है कि मैं उसको सेल भी कर सकती हूँ या फिर मैं अपने उस उस पर्टिकुलर जमीन के को और एक्सटेंड करने के लिए उसमें और ज्यादा जमीनें खरीद कर उसका एरिया बड़ा कर सकती हूँ। तो ये मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि अगर मैंने जमीन को ले करके और वो अपनी जमीन का जो दायरा होता है वो बहुत बड़ा कर लिया, मेरे पास बहुत सारी जमीन हो गई, तो उसे प्रोडक्शन अच्छा निकलेगा। अगर मैंने अपनी जमीन को सेल कर दिया, ठीक है, सेल करने के बाद में मैंने दूसरी जमीन ली या उसको सेल कर दिया, तो सेल में अब क्या हो जाएगा, एक थोड़ी सी जमीन जाने के बाद में प्रोडक्शन कम निकलेगा। तो ये मेरी जो प्रॉब्लम है ना, मतलब प्रॉब्लम इन द सेंस कि ये मेरे से रिलेटेड है कि मैं अपनी जमीन को मैं परचेज कर रही हूँ या मैं सेल कर रही हूँ, तो वो मेरे ऊपर डिपेंड करता है। तो जो कल्टीवेशन थी, जिसके पास कम लैंड होगी उसके पास कम कल्टीवेशन होगा, लैंड ज्यादा होगी उसके पास लैंड कल्टीवेशन ज्यादा होगा। तो पीजेंट ब्रॉट एंड सोल्ड, अब ये जो पीजेंट्स होते थे जिनके पास लैंड होती थी, मैंने क्या कहा, जिनके पास ज्यादा लैंड होती है तो वो क्या कह, बड़े जमींदार कहलाते हैं, जिनके पास एक या दो एकड़ जमीन होगी वो एवरेज कहलाते हैं। है तो वो उन्हीं की ना पर्टिकुलर, उन्हीं का ही राइट है उन पर, तो वो चाहे अपनी जमीनों को सेल परचेज कुछ भी करे, ये उनके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैंने क्या कहा, ज्यादा अगर किसी के पास जमीन होगी तो प्रोडक्शन ज्यादा निकलेगा, कम होगी उसके पास कम निकलेगा, उसी हिसाब से रेवेन्यू भी आता था। The abundance of the land, available labor and the mobility of the peasant were the three factors that accounted for the constant the expansion of the agriculture, right? अब जमींदार क्या करेंगे, जमींदार अपनी लैंड का ज्यादा से ज्यादा एक्सपेंशन करेंगे, राइट। ज्यादा से ज्यादा एक्सपेंशन करने के बाद क्या करेंगे हम, उसमें उसमें ज्यादा ज्यादा एक्सपेंशन करने के बाद जिसके पास ज्यादा लैंड होगी वो क्या करेगा, वो एक तरीके से अपनी लैंड पर ना कल्टीवेशन करेगा। और इस कल्टीवेशन का सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि उनके पास प्रोडक्शन जितना आएगा उतना ही उनको प्रॉफिट होगा। The abundance land available, labor and the mobility, peasant were the three factors that account uh, accounted for the constant expansion of the. अब जिसके पास प्रोडक्शन, एक बार कहते हैं ना किसी के मन में लालच आ जाता है कि यार मेरे पास इस बार तो इतना इतना अच्छा मेरे पास प्रोडक्शन आया है तो अगली बार मैं इससे और अच्छा करूंगा। तो और अच्छा करने के लिए वो क्या करेगा, अपने खेतों में, क्योंकि लैंड बहुत ज्यादा है, पीजेंट्स ऐसा, वो जमींदार तो ऐसा नहीं कि खुद आकर या अपनी फैमिली के साथ आकर उसमें खुद ही कल्टीवेशन करेगा, वो ज्यादा से ज्यादा वर्कर्स को हायर करेगा। वर्कर्स को हायर करेगा तो वर्कर्स उतनी उतनी ही काम करेंगे, काम करेंगे तो उनका प्रोडक्शन अच्छा आएगा। इस वजह से क्या होता था, प्रोडक्शन जो है वो एग्रीकल्चर का या फिर एक्सपेंशन जो है ज्यादा हो जाता था। अगर हम बात करें अब नेक्स्ट की, तो नेक्स्ट में हम क्या करेंगे, टाइप्स ऑफ एग्रीकल्चर। कितनी टाइप्स की एग्रीकल्चर होती थी। अभी हमने ये तो सुन लिया कि एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर बहुत हमने सुन लिया कि एग्रीकल्चर का मतलब होता है खेतीबाड़ी। अब ये खेतीबाड़ी कितनी तरह की होती थी वो हमें देखना है, ठीक है। तो फर्स्ट हम बात करेंगे किसकी, सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर, और सेकंड होगा हमारा कमर्शियल एग्रीकल्चर। अब सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर को भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। उसमें एक आता है आपका कौन सा, एक आता है आपका प्रिमिटिव सब्सटेंसेस, और दूसरा क्या आता है, दूसरा आता है प्रिमिटिव सब्सटेंसेस और इंटेंसिव सब्सिस्टेंस, ठीक है। तो प्रिमिटिव सबसिस्टेंस और इंटेंसिव सबसिस्टेंस में आगे बात करेंगे कि ये एक तो होगी जो इंडिविजुअल पर्पस के लिए, यानी कि अपने और अपनी फैमिली के लिए जितना ग्रेन उनको चाहिएगा बस उतना ही थोड़ा बहुत अपना उगा करके और अपना और अपने फैमिली का के लिए जितनी जरूरत होती है उतना कर लिया, थोड़ा बहुत होता है उसको, ठीक है, मंडी में सेल भी कर दिया। एक होता है प्रोडक्शन बहुत, जिसके पास लैंड बहुत ज्यादा होगी तो प्रोडक्शन भी बहुत ज्यादा निकलेगा, अनाज भी उसके पास बहुत ज्यादा होगा। अब वो तो उसको सेलिंग के पर्पज से उसने किया ना, सेलिंग के पर्पज से उसको ग्रो करवाया कि जितनी अच्छी प्रोडक्शन होगी मेरे पास जितना अच्छा अनाज आएगा मैं क्या करूंगा उसको मंडी में सेल कर दूंगा, सेल करूंगा तो मेरे पास पैसा आएगा। तो ये दो तरह के होते हैं, ठीक है। तो प्रिमिटिव सबसिस्टेंस और इंटेंसिव सबसिस्टेंस। अब हम क्या करेंगे, डोमिनेटेड। अब ये जो इंटेंसिव जो सबसिस्टेंस है इसको भी दो टाइप्स में बांटा गया है, टू टाइप्स की होती है ये भी। फर्स्ट होता है डोमिनेट डोमिनेटेड पैडी कल्टीवेशन और dominated other than paddy cultivation. अब ये दोनों क्या होते हैं यहाँ पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इंटेंसिव सब्सटेंसेस सबसिस्टेंसेस की। तो intensive subsistence it is uh, largely found in the densely populated region of the monsoon Asia, ठीक है। तो इसमें क्या बताया है कि ये वो एरिया होगा, it is largely found in the densely populated region. Densely populated का मतलब जहां पर जनसंख्या ज्यादा रहती है, जहां पर लोग ज्यादा रहेंगे, तो ये डेंसली पॉपुलेटेड रीजन होता है। मानसून एशिया की बात कर रही है। और इंडिया का क्लाइमेट कैसा है, इंडिया का क्लाइमेट मानसून है, ठीक है ना। तो ज्यादातर लोग जो है मानसून पे ही बेस्ड होते थे। आपने बहुत सारी मूवी में देखा देखा भी होगा कि किस तरह से पीजेंट्स फार्मर जो है वो बरसात की वेट करते रहते हैं, बारिश का इंतजार कर रहे होते हैं कि हे भगवान कब बारिश आएगी, कब हमारे खेतों को पानी मिलेगा, और पानी मिलेगा तो उससे हमारी फसल अच्छी होगी। देखा होगा ना, कौन सी मूवी में ऐसा आपने देखा है तो कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम मूव ऑन करते हैं। तो एक अभी हमने बात करी कि जो इंटेंसिव जो सबसिस्टेंस है उसके भी दो टाइप हमने बताए गए थे, ठीक है। तो वो पहला कौन सा है, पहला है डोमिनेटेड पैडी कल्टीवेशन। ये वो आ, वो होगा कंसेप्ट होगा जिसमें land holding land holding are very small due to the high intensity. मतलब कि जहां पर लोग ज्यादा रहेंगे तो लोगों के पास जमीन भी तो कम होगी, लोग जहां कम रहेंगे जमीन ज्यादा रहेगी, जहां पर जमीन आ, लोग ज्यादा हैं तो वहां पर जमीन कम रहेगी। नहीं समझ में आया, सुनो।
क्या कह रहे हैं, लोग जहां पर ज्यादा पॉपुलेशन होगी, मतलब जो लोग जिस एरिया की पॉपुलेशन ज्यादा होगी तो लोगों के पास जमीन के छोटे छोटे टुकड़े होंगे, समझ गए बात, ठीक है। और जहां पर लोग कम हैं तो वहां लोगों के पास जमीन ज्यादा होगी, समझ में आ गई अब? हाँ, तो the family members are the farmers used to. अब जहां पर डेंस पॉपुलेशन है, जहां पर घनी आबादी है, तो लोगों के पास जो कल्टीवेशन का एरिया होगा, खेत होंगे, लैंड होगी, वो कम होगा। कम होगी तो भाई क्यों बाहर से पीजेंट्स को हायर किया, उनको भी पैसे देने पड़ेंगे या उनको अपनी प्रोडक्शन का शेयर देना पड़ेगा, तो इससे बेटर है कि हम वो चीज़ बचा लें। तो इस सिचुएशन में फार्मर जो होता है वो अपनी फैमिली के साथ में अपने खेतों में काम करने लगता है। आपने भी देखा होगा आपके घरों में भी, या शायद आपके खेत हो तो उसमें भी जो है अगर लिमिटेड है, ठीक है, आपके पास थोड़ी बहुत ज़मीन है तो आपकी फैमिली खुद ही उसमें काम करने लग जाती है। आप, आप ने आस पड़ोस में देखा होगा या फिर अपने ग्रैंड फादर्स के उधर देखा होगा, सुना भी होगा। तो जिसके पास थोड़ी लैंड होती है तो वो ये सोचता है कि बाहर पैसे देने से बढ़िया है कि हम अपनी फैमिली के साथ खुद ही उसमें इन्वॉल्व करें और सारे मिल करके फिर उसमें कल्टीवेशन करते हैं, जो भी एक्टिविटीज होती है। अब दूसरा क्या आता है, ये तो होता है हमारा डोमिनेटेड पैडी कल्टीवेशन। दूसरी जो हमने टाइप पढ़ी थी वो कौन सी थी, डोमिनेटेड अदर देन पैडी, ठीक है, अदर देन पैडी। तो it is the practical to grow the paddy in many parts of the monsoon Asia. इस तरह की जो कल्टीवेशन है वो एशिया के बहुत सारे भागों में की जाती है। फॉर एग्जाम्पल वीट है तो बहुत सारी जगहों पर गेहूं उगाया जाता है, सोयाबीन है, बार्ले है और sorghum are grown in these area. तो काफ़ी सारे एशिया में काफ़ी सारे ऐसी एरियाज हैं मानसून एशिया में जहां पर इस तरह की कल्टीवेशन की जाती है। अब हम बात करते हैं आगे की। तो आगे क्या कहता है, आगे करता है कि in the northern India the state undertook digging digging of a new canal. तो अब हम बात करेंगे न्यू कैनाल्स की। अब जैसे ये आप कैनाल देख रहे हो ना, तो ये कैनाल का मतलब क्या होता है, कैनाल का मतलब होता है नहरें, ठीक है। कैनाल का मतलब क्या होता है, नहरें। अब लोगों के पास ना इतने ज्यादा रिसोर्सेज नहीं थे इरिगेशन के, तो इसके लिए जो है सबसे पहले शाहजहां, ठीक है, सबसे पहले शाह जो है, शाहजहां वो क्या करेंगे, आ, इस तरह की नहरों का निर्माण करवाएंगे, ठीक है। और जो पुरानी नहरें थी उनको भी रीबिल्ड करवाया जाएगा, ठीक है, शाहजहां, ठीक है, शाहजहां होंगे। तो सबसे पहले ये क्या करेंगे, पंजाब साइड में नहरों का निर्माण कराएंगे ताकि लोगों को इरिगेशन के लिए सोर्स मिल सके और वो अपने खेतों में पानी डाल सके। So in the northern India the state undertook digging. देखो अगर हम बात करें किसकी, बाबर के टाइम की बात करें, ठीक है, बाबर के टाइम की बात करें तो लोग लोगों के पास इतने अच्छे जो है रिसोर्सेज नहीं थे इरिगेशन के, इसलिए बहुत सारी लैंड जो थी वो ऐसे ही वेस्ट पड़ी हुई थी। क्यों? क्योंकि उस पर काम करने वाले वर्कर्स नहीं थे। वर्कर तब काम करेंगे जब उनको गवर्नमेंट की तरफ से या स्टेट की तरफ से अच्छे अच्छे रिसोर्सेज मिले, इरिगेशन के तो एटलीस्ट हो। तो उनको जब पता नहीं है कि रिसोर्सेज हमें कहाँ से क्या मिलेंगे और ना ही कोई ध्यान दिया जाता था उस पर, इसलिए बहुत सारी जो वेस्ट लैंड होती थी उस पर जो है वो कल्टीवेशन नहीं की जाती थी। इसका सबसे बड़ा रीजन था कि वाटर की अवेलेबिलिटी का ना होना। लेकिन बाद में धीरे धीरे जब पता लगेगा या फिर लोगों को जो हमारी जो स्टेट गवर्नमेंट यानी कि मुगल रूलर्स होंगे उनको पता होगा कि हमारी ज़्यादातर इनकम जो है वो एग्रीकल्चर से ही होती है, तो फिर वो एग्रीकल्चर पर ध्यान देना स्टार्ट करेंगे और इसी के लिए वो नहरों का निर्माण कराएंगे, चैनल्स बनवाएंगे ताकि लोगों को अपने खेतों में पानी देने के लिए वाटर अवेलेबल हो जाए, राइट। तो इसी तरीके से शाहजहां ने एक शाह कैनल बनवाई, ठीक है, कहाँ पर? पंजाब में, ड्यूरिंग the सल्तनत, ड्यूरिंग द शाहजहां रीजन, ठीक है, during the Shahjahan region, right, ठीक है। तो शाहजहां के रीजन में पंजाब में इस तरह की शाह कैनल बनवाई जाएगी। अब हम नेक्स्ट पर बात करते हैं, ठीक है, strategy for increasing the agriculture production. अब एग्रीकल्चर के अच्छे से अच्छे प्रोडक्शन के लिए किस तरह के इंतजाम किए जाएंगे, किस तरह के uh, जो है वो चीजें की जाएगी। देखो हमें पता है कि जब एक किसान अपने खेतों में खेती करता है, बहुत तरह की एक्टिविटी करता है, सॉइल को टिल्ट करेगा, मतलब मिट्टी को उखाड़ेगा, प्लो करेगा, उखाड़ने का मतलब होता है प्लो करना, जोतना, ठीक है। फिर उसके बाद सीड्स को सौ, सौ करेगा, बीजों को बिखेरेगा, फिर इरिगेट करेगा और फिर इस तरीके से जाकर के फिर वो हार्वेस्टिंग के आने तक वो सारी बहुत सारी एक्टिविटी करता है। तो a drill pulled by the, अब ये जो इसको टिल ड्रिल करने का काम होगा, ड्रिल का मतलब होता है खोदना, ठीक है, तो वो किससे होगा? ऑक्स से होगा, ठीक है। तो वो क्या करेंगे, जाइंट जाइंट ऑक्शन मतलब बैलों का जोड़ा होता है, उसके पीछे हल बांध करके वो किसान क्या करेगा, इस तरह से खेती करेगा, है ना, उसको जोतेगा। तो पुल्ड बाय अ, तो इसके पीछे ना खे, इसके पीछे हल लगा करके ये क्या करेंगे, बैल उसको खींचते जाएंगे और वो जो मिट्टी है वो टिल्ट होती चली जाएगी, वो ड्रिल होती चली जाएगी। It was used to plant the seeds, but the broadcasting of the seeds was most of the prevalent method. तो ये जो मेथड है ना बहुत पुराना होगा, राइट। इस तरह से खल जो है, सॉरी हल जो है वो बैलों के पीछे बांधा जाएगा, ठीक है, और जैसे जैसे बैल चलेंगे तो इसमें मेहनत बहुत होती थी। लेकिन धीरे धीरे आगे अब तो क्या ट्रैक्टर्स वगैरह आ गए हैं तो लोगों को मेहनत इतनी भी नहीं करनी पड़ती है, लेकिन पहले बहुत ज्यादा इसमें मेहनत मशक्कत करनी पड़ती थी। एग्रीकल्चर विद द प्लो, अब इसमें ना दो तरह के जो है प्लो होंगे, ठीक है। एक एग्रीकल्चर होगी जो कि आयरन टिप्ड होगी, मतलब एक हल जो होगा, हल की किस्म बताई गई है इसमें, ठीक है। तो एक होगा जिसमें आयरन टिप्ड लगी होगी। अब ये जो है पहले इसमें लकड़ी लगाई जाती थी, इसमें आयरन टिप जो है नहीं लगाई जाती थी। अब जैसे इसमें आयरन टिप लगाई जाएगी तो उससे क्या होगा, आ, लोहे से वो जो जमीन होती है वो ज्यादा डीपली उसमें खुद जाती है, मतलब उसकी खुदाई जो है वो ठीक से अच्छे से हो जाती है। और जितनी अच्छे से खुदाई होगी, जितनी अच्छे से वो ड्रिल होगी, मिट्टी को टिल्ट किया जाएगा, उतने ही प्लांट को ग्रो करने में जो पोटा-, जो वो उनको मिलते हैं, न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं जमीन के अंदर से, मिट्टी से, तो वो अच्छे से ग्रो कर पाएगा, राइट। तो एक होगा क्या, आयरन टिप्ड होगी, fertile the alluvial, uh, riser valley Ganga and the Ganga valley and the river, ठीक है, तो, अ, रिवर होगी, ठीक है, and the river of, uh, Ganga valley कर दो, एंड द गंगा वैली, ठीक है। तो गंगा वैली के आसपास में ना जो इस तरह की जमीन होगी ना, उसमें क्या किया जाएगा, ये आयरन टिप्ड वाला जो प्लो होगा उसको यूज किया जाएगा। Production of the paddy, introduction of the transplantation. तो जो हमने पैडी कल्टीवेशन देखी ना अभी कि किसान खेतों में अपना हल चला रहा है, तो वो हल कौन सा यूज करेगा, आयरन टिप वाला। एक होता है हिली एरियाज में, जैसे आप ये देख रहे हो ना, हो एग्रीकल्चर, सेमी एरिड जोन जो होता है, सेमी एरिड जोन का मतलब होता है कि जहां पर बहुत ज्यादा ड्राइनेस भी नहीं होती सॉइल के अंदर और बहुत ज्यादा मॉइस्चर भी नहीं होता है, बीच का एरिया होता है, तो इसी को क्या कहेंगे, सेमी एरिड कहेंगे। अगर एरिड होता तो बहुत ज्यादा वो ड्राई एरिया होता है, राइट। तो इसमें क्या बोलेंगे, सेमी एरिड होता है। तो ये जो एरिया है पंजाब और राजस्थान में पाया जाता है। Hilly area tract in the northern eastern and the northern eastern की बात करते हैं किसकी, ये हो गया हमारा नॉर्थ और ये हो गया हमारा इस तरीके से ईस्ट। तो ये नॉर्थ से ईस्ट वाले एरिया में आप ये देखते हो ना कि यहाँ फॉरेस्ट्री एरिया बहुत ज्यादा है, हिली एरियाज भी है। अगर आप नॉर्थ से कश्मीर की तरफ से इधर आओगे, आप ये अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, ये आप देखोगे इधर की साइड में तो हिली एरियाज है वहां पर। तो लोगों को वहां इस तरह की ना प्लेन एरिया में जैसे ये आयरन टिप्ड वाला होता है तो वहां पर इस तरीके का यूज नहीं किया जाता। वो जो कस्सी फावड़े वगैरह होते हैं ना, तो लोग उससे ज्यादा खेती करते हैं क्योंकि उसमें हल नहीं चलता है। प्लेन एरिया में तो उन्होंने प्लो कर लिया आयरन टिप्ड वाले हल से, ठीक है, प्लो से कर लिया, लेकिन वहां पर हो एग्रीकल्चर होता है। तो hilly tracts in the northern eastern and the central part better suited to the terrain, right. चलिए नेक्स्ट हम मूव ऑन करेंगे। तो नेक्स्ट क्या कहता है देखते हैं। अब कितनी तरह की क्रॉप्स होती है, तो अभी हमने पहले पीजेंट्स के टाइप्स देखे, फिर हमने एग्रीकल्चर के टाइप देखे, अब क्या करेंगे हम, कितनी तरह की क्रॉप्स होती हैं, राइट। मजा आ रहा होगा ना, चीजें समझ में आ रही होगी, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखते हैं agriculture was organise around the two major seasonal cycle. तो इसके दो मेजर जो है वो दो साइकिल होंगे, ठीक है। एक होगा रबी क्रॉप्स, एक और एक होगा खरीफ क्रॉप्स, ठीक है। ये आपके ज्योग्राफी में भी पूछा जाता है, तो आज इसको अच्छे से क्लियर कर लेना, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले रबी क्रॉप्स को, तो बच्चे इसमें सारी इंफॉर्मेशन गिवन है। जैसे रबी क्रॉप्स को सोन किया जाता है अक्टूबर में, ठीक है, अक्टूबर से दिसंबर में इसको बोया जाता है, ठीक है, अक्टूबर से दिसंबर में इसको सो किया जाता है और इसको हार्वेस्ट किया जाएगा जून से अप्रैल के बीच में। क्लियर। इसमें कौन कौन सी क्रॉपिंग की जाती है, तो कौन कौन सी, व्हीट, बार्ले, पीस, ग्राम और मस्टर्ड। कौन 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 से एरिया में रबी क्रॉप्स जो है वो ग्रो की जाती है, ध्यान से देखना, यहां से क्वेश्चन आता है। वो व्हीट बताओ कौन सी क्रॉप का, क्रॉप की टाइप है, तो आपको बताना रबी।
या फिर खरीफ, तो आपको क्या बताना है, ये जो है वो रबी की टाइप्स हैं। तो वीट आ जाएगा इसमें, बार्ले आ जाएगा, पीस आ जाएगा, ग्राम आ जाएगा, मस्टर्ड आ जाएगा। पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, उत्तर प्रदेश और ये उत्तराखंड, तो इन इन एरियाज में ये क्रॉप होती है। इनके बोने का टाइम ये होता है, इनके हार्वेस्टिंग का टाइम ये होता है। अब हम बात करते हैं किसकी, खरीफ क्रॉप की। तो खरीफ क्रॉप को सोन किया जाता है, कब सोन किया जाता है, इसको बोया जाता है जून से जुलाई के बीच में और हार्वेस्ट किया जाता है सितंबर और अक्टूबर में। तो अभी जो सीजन चल रहा है, अक्टूबर चल रहा है ना, तो अभी इसको क्या करना है, सितंबर अक्टूबर में इसकी हार्वेस्टिंग होती है। तो अभी कौन सी चल रही है, खरीफ क्रॉप्स का सीजन चल रहा है, राइट। इसमें क्या होता है, राइस होता है, मेज, ज्वार, उड़द, कॉटन, ग्राउंडनट्स और सोयाबीन। तो ये क्रॉप होती है और ये कौन कौन से एरियाज में होती है, Assam, West Bengal, coastal region of the Odisha, Andhra Pradesh, Telangana, Tamil Nadu, Kerala और महाराष्ट्र। इन इन जगहों पर क्या होती है, खरीफ क्रॉप्स होती है। और ये तो बहुत इजी है, जैद क्रॉप जो होती है वो दोनों के बीच का जो टाइम होता है उसमें जैद क्रॉप्स की जाती है, जैद, जैद क्रॉपिंग की जाती है, कल्टीवेशन की जाती है। तो ये जो है वो आ, सोन और हार्वेस्ट होगा मार्च से जुलाई के बीच में, इसी में सोन हो जाता है, इसी में हार्वेस्ट हो जाता है। जिस फ्रूट या वेजिटेबल में वाटर की क्वांटिटी ज़्यादा पाई जाती है वो सारे के सारे जैद क्रॉप्स में काउंट होंगी, वो कल्टीवेशंस, वो फसलें जैसे कि कुकुम्बर हो गया या फिर वाटरमेलन हो गया, राइट, मस्क मेलन हो गया। तो ये सारी जो चीज़ें होंगी फ्रूट्स और वेजिटेबल जिसमें पानी की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है वो आपकी जैद क्रॉप्स में मेंशन हो जाती हैं, ठीक है। और ये जो क्रॉप्स है वो ज्यादातर कहाँ कौन से एरियाज में होती है, most of the northern and the north western state. Next next करते हैं हम द विलेज कम्युनिटी। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है आपके बोर्ड एग्जाम में। विलेज कम्युनिटी पर एक पैराग्राफ पूरा का पूरा आपको लिखना होता है, तो ध्यान से समझेंगे चीजों को। तो the village community apart from the individual ownership, right, apart from the individual ownership, तो लोगों के इंडिविजुअल ऑनरशिप के अलावा, उसके अलावा बात कर रहे हैं। इंडिविजुअल ऑनरशिप का मतलब जिसकी खुद की लैंड होती है, इसके अलावा यहां पर बात की गई है land belong to the culti the collective village community. तो एक कलेक्टिव लैंड होती है, मतलब कि एक लैंड होती है उसमें मतलब मोस्टली फैमिली जो है वो मिल करके एक ही खेत में काम करती है। तो ऐसी भी, ऐसा भी सिस्टम देखा गया है। तो land belong to a collective village community as far as many aspect of their social existence were concerned. There are, there were the three constituent of this. तो इस तरह में ना, आ, मतलब अगर हम बात करें किसकी कि विलेज कम्युनिटी में कौन-कौन जो कलेक्टिव फार्मिंग करते हैं या फिर कलेक्टिवली काम करते हैं, किसी भी काम को करती हैं, तो उसमें कौन-कौन यहाँ पर इसमें मेंशन किया गया है। तो फर्स्ट है कल्टीवेटर्स, सेकंड क्या है पंचायत, और थर्ड क्या है, थर्ड है विलेज हेडमैन। मतलब कहने का ये कि गांव की कैटेगरीज को कितने भागों में बांटा गया है, तो गांव में कौन-कौन सी कम्युनिटीज रहती हैं, तो सबसे पहले हम करेंगे बात किसकी, पीजेंट्स की। ज्यादातर उसमें पीजेंट्स रहते हैं, पीजेंट्स रहेंगे ज्यादातर, उसमें क्या होगी, पीजेंट्स के बीच में झगड़ा होगा, कुछ भी होगा, तो गांव में आपने देखा कि पंचायत भी होती है, पंचायत इनके झगड़ों का निपटारा करती है, और पंचायत का जो मेन डिसीजन होगा वो कौन लेता है, वो विलेज हेडमैन लेता है, जिसको मुकदम भी कहा जाता है, विलेज हेडमैन को मुकदम भी कहा जाता है, ठीक है। तो मंडल भी कहा जाता है, मुकदम भी कहा जाता है, तो इसको ध्यान रखना। तो मंडल और मुकदम, ठीक है, मंडल एंड मुकदम, ठीक है, मंडल एंड मुकदम इन्हीं को कहा जाता है गांव के विलेज एरिया को। तो ये क्या हो गई, ये हो गई types of types of village community, ठीक है। विलेज कम्युनिटी जो है वो कितने भागों में बांट गई, मतलब इनको मिलाकर ही तो विलेज सोसाइटी बनी ना, विलेज कम्युनिटी बनी ना। तो इसमें कौन कौन इंक्लूड होंगे, इसमें फार्मर्स होंगे, इसमें कल्टीवेटर्स होंगे, इसमें पंचायत होगी और इसमें हेडमैन होगा। तो यही मिलकर के गांव को फॉर्म करती हैं, विलेज को फॉर्म करती हैं। अब हम बात करेंगे किसकी, डिस्टिंक्शंस की। डिस्टिंक्शंस में हम देखेंगे deep in the inequities on the basis of the caste and the other caste like the distinctions means that the cultivator were highly heterogeneous group। मतलब कि जिनके पास लैंड होगी, जो कल्टीवेटर्स होंगे उनके खेतों में काम करने वाले, तो उनके बीच में जो रिलेशन होगा, कई बार मैंने बताया ना कि कॉन्फ्लिक्ट की भी सिचुएशन आ जाती थी, दोनों में कॉन्फ्लिक्ट होता था तो उसका झगड़ों का निपटारा करने के लिए पंचायत होती थी। Like despite the abundance of the cultivable land, ठीक है, अब ये किस तरह के डिस्प्यूट्स होंगे, like despite the abundance of the cultivated land, certain caste group were assigned the manual task. अब देखो, एक वो होता है जिनके पास लैंड बहुत होती है, एक वो होता है कि ठीक है एवरेज वाला है, एक एक होता है जिनके पास लैंड नहीं होती है। इसके अलावा कुछ और भी लोग होते हैं जो अलग तरीके का काम करते हैं, जैसे कि क्या हो गया इसमें मैनुअल टास्क करते हैं, जो छोटे काम करते हैं। One who tilled the land, किसी को बुलाया जाता है भाई तुम हमारे खेतों को जाकर ना प्लो कर दो, वो वाले भी होते हैं लोग। कल्टीवेटर्स हो गए ना, कल्टीवेटर्स हो गए, पंचायत हो गए और हमने हेडमैन देख लिया। इसके अलावा भी गांव में कुछ और तरीके के लोग रहते हैं जिनको कि अलग से काम दिए गए हैं, जिनको जो छोटे मोटे काम कर लिया करते हैं। इनमें से एक को बोला है किसको, मैनुअल टास्क करते हैं, उसको बोला गया है क्या, उनको बोला जाता है लेबर्स, ठीक है, उनको क्या बोला जाता है, मजूर या लेबर्स बोला जाता है, ठीक है बच्चे, मजूर या लेबर्स बोला जाता है। अब ये मजूर और लेबर्स क्या होंगे, ध्यान से देखना। So who tilled the land known as the manual और द एग्रीकल्चरल लेबर, तो जो खेतों को जोतने का काम करेगा उसको क्या कहा जाएगा, एग्रीकल्चरल लेबर कहा जाएगा या मजूर कहा जाएगा, मजदूर नहीं मजूर कहा जाएगा, ठीक है। उसके बाद इन मुस्लिम कम्युनिटी, अगर हम बात करें कि इसकी मुस्लिम कम्युनिटी, ये तो हिंदू कम्युनिटी की थी, Muslim community manual like the halal khoram scavengers who were house house outside the boundaries of the village. अब अगर हम मुस्लिम कम्युनिटीज की बात करें कि जो स्कैवेंजर्स होते हैं, जो ये एनिमल्स की स्किन को पाइल करके उनके बैग्स वगैरह बनाना होता है, कुछ दूसरे मीट वगैरह का काम करना होता है, तो गांव के लोग उनको ना अलग से रखते थे, क्योंकि ये ऐसे काम करते थे जो कि उनको पसंद नहीं होता था। इस तरह का एनिमल की स्किन को पाइल करके और फिर उसके बैग्स वगैरह बनाना, तो उनको बहुत ही बुरा समझा जाता था, तो इनको गांव से अलग कर दिया जाता था, राइट। तो बहुत सारी ये हमने क्या देखी, इनइक्विटीज देखी, इनइक्वालिटीज देखी गांव के अंदर। The there was the direct the correlation between the caste. तो हम देखेंगे कि इन इनके जो गांव में कास्ट वगैरह बनी होती है ना, आपने भी देखा होगा कि गांव के अंदर ना अलग अलग मोहल्ले बने होते हैं। ये ब्राह्मणों का मोहल्ला है, ये जो है अहीरों का है, ये जो है वो और किसी कास्ट का है, ठीक है। तो हमने देखा बार्बर्स वगैरह जो होते हैं ना, जिनको नाई बोला जाता है, ठीक है, ये उनका एरिया है, ये उनका एरिया है। So there was a direct correlation between the caste. तो कभी कभी ऐसा होता है डायरेक्ट भी कोरिलेशन होता था कास्ट के अंदर। Poverty and the social status at the lower strata of the society. तो गांव में भी कुछ अमीर होते हैं, कुछ गरीब होते हैं, जिनके पास लैंड होगी उनको बहुत ऊंचा समझा जाता था, लैंडलेस जो होती है उनको नीचा समझा जाता था, उनका एक अलग एरिया बना दिया जाता था। जो छोटे काम करते थे उनका एक अलग एरिया बनाया जाएगा। आज भी गांव के अंदर ऐसा ही होता है, बहुत अगर टिपिकल एरिया की बात करें तो, ठीक है। उसके बाद in a manual form the seventeenth century Marwar. अगर हम बात करें किसकी, सेवनटीन सेंचुरी की, तो ये जो मैनुअल जो होते थे ना, जो टास्क किया करते थे, तो उसमें मारवाड़ होते थे। मैनुअल टास्क का मतलब जो छोटे काम किया करते थे। तो पहले अगर हम सेवनटीन सेंचुरी की बात करें तो मारवाड़ जो आप देखते हो ना कि वो इतने बड़े कैसे बने, तो वो अपने बाद में जो डेवलप हुई ना उसके बाद बने, लेकिन पहले ये जो मारवाड़ होते थे ये इस तरह के मैनुअल काम किया करते थे, छोटे काम किया करते थे। उसमें मारवाड़ भी थे, राजपूत भी थे, are mention as the peasant. तो मारवाड़ और राजपूतों को पहले पीजेंट्स की कैटेगरी में रखा गया था। किसमें रखा गया था? पीजेंट्स की कैटेगरी में रखा गया था। इसके अलावा आप कह सकते हो इसमें जाट भी आ जाएंगे, है ना। और शेयरिंग द, आज भी अहीरों के पास, जाटों के पास ना बहुत जमीन होती है, है ना, खास तौर पर उनके पास जमीन होती है। तो sharing the same space with the Jat who were accorded a lower status, a lower status in the caste hierarchy. तो पहले इनको ना नीचे कैटेगरी में रखा गया, लेकिन धीरे धीरे इनके पास लैंड आती चली गई और ये लैंडलॉर्ड्स बन गए, लैंडलॉर्ड बन गए, इनके पास पावर आ गई, पैसा आ गया, तो धीरे धीरे इन्होंने अपने आप को डेवलप किया। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पर। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे कि विलेज हेडमैन का रोल क्या होता है। तो विलेज हेडमैन जो होते हैं, अभी हमने देखा कि पंचायत का जो मेन डिसीजन होता है, ठीक है, पंचायत तो डिसीजन निकाल देती है, लेकिन अल्टीमेटली जो फाइनल डिसीजन होगा ना वो विलेज हेडमैन दिया करते थे, ठीक है। तो the village panchayat was an was the assembly of the elder headed by the. अब ये जो विलेज पंचायत होगी ना बच्चे, इसमें कौन लोग होंगे?
इसमें गांव के जो हैं एल्डरली एक्सपीरियंस होल्डर, अ, इसमें, अ, पंच बनेंगे, ठीक है। तो पांच पंच होते हैं, एक सरपंच होता है। तो जो भी केस चल रहा होता है ना, जो भी अपील दोनों पार्टी की तरफ से लगाई जाती है तो उनको पंचायत सॉल्व करती है, ठीक है। और सॉल्व करने के बाद जो डिसीजन होता है वो फिर गांव के हेडमैन को ट्रांसफर कर देते हैं, फिर वो सारी चीजों को, सारी बातों को सुनता है और फाइनल डिसीजन दे देता है। तो अब the headman held the office as long as they enjoy the confidence, the confidence of the village elders. अभी जो गांव का हेडमैन होता है ना, ये सबसे बड़ा माना जाता है और एक तरह से ये इनका कॉन्फिडेंस होता है विलेज एल्डर्स का, failing which they could be the dismiss by them. तो अगर ये काम अपना ठीक से कर रहा है तो ठीक है। डेमोक्रेसी क्या कहती है, यही तो कहती है ना कि अगर सरकार अपना काम ठीक से कर रही है, जनता के अकॉर्डिंग कर रही है तो वेल एंड गुड है। अगर उन्होंने कोई भी स्टेप अपना गलत लिया और जनता भड़क गई तो अगर, अ, जनता जो है वो सरकार बना सकती है, सरकार को गिरा भी सकती है। सेम यही था कि अगर वो, अ, जो पंचायत का जो हेडमैन होता है, सॉरी गांव का जो हेडमैन होता है, अगर वो अपना डिसीजन ठीक से जस्टिस यानी कि न्यायिक तौर पर अपना, अपना जजमेंट देता है, वो भी फेयर जजमेंट देता है, किसी के बहकावे में या किसी के लालच में या किसी के प्रेशर में आकर कोई जजमेंट नहीं दी जाती। अगर वो ऐसा करता है तो उसको डिसमिस कर दिया जाएगा अपनी पोस्ट से। अगर गांव वालों ने उसको बनाया है तो वो उसको गिरा भी सकते हैं, राइट। चलिए, the panchayat derived its fund from the, अब ये पंचायत के पास फंड कहाँ से आता है? पंचायत के पास फंड आता है कि, अ, जो, अ, made by the individual to a common financial pool. देखो गांव में क्या लगते हैं, फेयर वगैरह लगते हैं, मेले वगैरह लगते हैं ना, तो मेलों में, अ, जहां पर मेला लगता है, फेयर लगता है, वहां पर ना, अ, जो, अ, शॉप्स होती हैं, स्टॉल्स वगैरह लगते हैं, तो वो क्या करते हैं, पंचायत को कुछ एडवांस में बुकिंग के लिए कुछ दे देते हैं, पैसे वैसे दे देते हैं कि भाई हमारी दुकान वहां पर लगेगी। ऊपर से जितना प्रॉफिट होगा वो सारा का सारा शॉपकीपर का होगा, यानी कि जिस जो, अ, स्टॉल लगाएगा वहां पर उनका होगा। मान लो उन्होंने पंचायत को एक हज़ार रुपए दे दिए और मेले में उसने अपनी दुकान लगा ली, शॉप लगा ली। अब सुबह से शाम तक जितने लोगों ने उससे सामान खरीदा, चाहे वो वन थाउजेंड का था, चाहे वो फाइव थाउजेंड का था, चाहे वो टेन थाउजेंड का था, बाकी का सारा का सारा पैसा उसका होगा, उस पर्टिकुलर शॉपकीपर का। पंचायत ने तो ले लिया, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि सुबह से शाम तक उसके बेचारे की कोई बिक्री ही ना हुई हो, कुछ सामान ही सेल ना हो, थोड़ा बहुत हुआ हो, तो वो तो फिर लॉस में चला जाएगा ना। तो इस तरीके से पंचायत के पास फंड आता है। दूसरा, दूसरा अगर हम टास्क करें कि दो, दो पार्टी होती है ना, उन दो पार्टीज में से अगर मान लो कोई एक विक्टिम पार्टी पाई गई, ठीक है, आ, उस पर बहुत सारा पेनल्टी ना इम्पोज कर दिया करते थे कि तुम अपराधी हो और तुमने अपराध किया है तो इसलिए तुम पर इतनी पेनल्टी लगाई जाती है, पचास हजार की, एक लाख की, इस तरीके से तुम्हें ये भुक्त, ये हर्जाना तुम्हें भरना है और तुम्हें उस पार्टी को देना है। ऐसा ही होता है ना। तो वो भी क्या होता है, पंचायत से उसकी भी फंडिंग होती है। One important function of the panchayat was, ये क्वेश्चन आता है कि पंचायत का मेन फंक्शन क्या होता है, यहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है।
पंचायत का सबसे मेन फंक्शन होता है was to ensure that the caste boundary among the various communities inhabiting the village were upheld. तो अलग अलग कास्ट की ना, अलग अलग जातियों की अपनी अलग अलग पंचायत होती है। अहीरों की अलग होती है, ब्राह्मणों की अलग होती है और बाकी कास्ट की अलग होती है, ठीक है। तो जाटों की अलग होती है, गुजरों की अलग होती है। तो इस तरीके से ना अलग अलग उनमें ना पंचायत होती है। तो panchayat also had authority to levy the fines and the conflict more than. तो उन पर फाइन लगाती है जो अपराधी होती है और उनके फाइन से जो उनके पास पैसा आता है उन्हीं के गांव, उन्हीं के पैसों को गांव में डेवलपमेंट के लिए लगा देती है। In addition to village panchayat, each caste और the jati village held its own jati panchayat. सबकी अपनी एक जाति पंचायत होती है, सभी जातियों की अपनी एक अलग जाति पंचायत होती है। नेक्स्ट हम मूव ऑन करेंगे विलेज आर्टिशंस, ठीक है। तो ऐसा नहीं होता था कि सारे लोग एग्रीकल्चर में ही बिजी हुआ करते थे। विलेज एरिया में कुछ लोग ऐसे भी थे जो दूसरा काम भी किया करते थे। जैसे घर में फ्री टाइम में जो औरतें होती थी वो बैग्स, जूट के बैग बनाना, मैट बनाना और कोई काम करना, सिलाई कढ़ाई बुनाई का काम करना, ये भी करती है, इनसे भी इनकी इनकम होती थी। दूसरा कोई आर्टिशंस होता था तो वो मूर्तियाँ, मंदिर वगैरह बनाने का काम करता है। पॉटर्स होता है वो पॉट वगैरह बनाता है, ये मूर्तियाँ बनाने का काम होता है। कहने का मतलब ये कि टोटली जो है वो ठीक है एग्रीकल्चर किया करते थे, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे काम ऐसे होते थे जिनसे उनकी साइड अर्निंग होती थी, ठीक है। या फिर कोई दूसरे लोग होते थे जो इस तरह का काम करते थे। इनसे क्या होता था, अगर मान लो इन्होंने बैग बनाया, इन्होंने मूर्तियां बनाई, इन्होंने पॉट्स बनाए, तो ये जब अपने पॉट को सेल करेंगे, इनसे कोई बर्तन, मिट्टी के बर्तन खरीदने आएगा या इनसे कोई मूर्तियां खरीदने के लिए आएगा, तो वो क्या करेगा, पहले पैसे होते नहीं थे तो पहले बार्टर सिस्टम चलता था। क्या चलता था पहले? बार्टर सिस्टम चलता था, राइट। इस बार्टर सिस्टम में क्या होता था, लोग ना चीज के बदले में चीज लिया करते थे। जैसे मान लो इससे कोई पॉट लेना है, कोई मिट्टी का मटका लेना है, ठीक है, मटका लेने के लिए भाई मेरे पास पैसे तो है नहीं, तो उसके बदले में वो उनको अनाज दे देते थे, ठीक। इनका भी काम चलता रहता था और उनका भी काम चलता रहता था, राइट। तो देखिए, तो इसमें बताया गया कि the distinction between the artisan the peasants in the village society was fluid one as many groups perform the task of both. तो बहुत सारे ऐसे काम होते थे जो गांव में भी करे जाते थे। Cultivators and their family would also participate in the craft production. अब जो कल्टीवेटर्स होते थे, मतलब किसान फार्मर जो होते थे, वो अपनी फैमिली के साथ दूसरे काम भी कर लिया करते थे, ठीक है। जैसे कि डाइंग का काम होता था, मतलब कपड़ों को रंगने का काम होता था, या फिर उस पर छपाई का काम होता था। Baking and the firing pottery, तो इस तरीके से मटके बनाना, बना करके, और फिर इस तरह, ऐसा नहीं था कि पॉटर्स के पास भी ज़मीन नहीं होती थी, तो सभी के पास भी नहीं होती थी, लेकिन कुछ के पास होती भी थी। तो ये खाली खेतीबाड़ी का काम नहीं करता, अपने फ्री टाइम में पॉट्स वगैरह बनाने का काम भी कर लिया करता था। इस तरह से ये होते थे, अपने मूर्तियां बना ले फ्री टाइम में, तो ये अपने ना फ्री टाइम को भी यूटिलाइज करते थे।
तो विलेज आर्टिशियंस जो होते थे, पॉटर्स, ब्लैकस्मिथ्स, ठीक है, ब्लैकस्मिथ्स किसको बोलते हैं? लुहार को बोलते हैं, ठीक है, लोहार होता है, लुहार होता है, ठीक है। तो कारपेंटर्स होते थे, बार्बर्स होते थे, बार्बर किसको बोलते हैं? नाई को बोलते हैं। एंड द गोल्डस्मिथ कौन होते हैं? सुनार होते हैं। Provided the specialised service in return for which they were the compensated by the villagers by the variety of the means, mostly by giving them share of the harvest. मैंने क्या कहा? हार्वेस्ट का शेयर, यानी कि जो उनके पास में अनाज आया ना फार्मर के पास में, अगर वो मान लीजिए किसी दूसरे के पास में कोई उनको चीज़ चाहिए, पॉटर के पास गए या फिर गोल्ड स्मिथ के पास गए या फिर लोहार के पास गए कि हमें ये चीज़ चाहिए, तो बदले में उसके अनाज दे दिया करते थे, ठीक है, पैसा तो होता नहीं था। नेक्स्ट नेक्स्ट क्या करते हैं कि वुमेन इन द, अब ये देखो कई कई, अब आप सोच रहे होगे कि मैडम सुनार से अगर वो गोल्डस्मिथ से अगर वो सोना लेना है उनको, ठीक है, या फिर चांदी लेनी है, सिल्वर लेना है या गोल्ड लेना है, तो उसके लिए क्या वो ग्रेन देते थे? ऐसा कितना ग्रेन होगा? नहीं, उनके लिए लैंड जो है वो कभी तो गिरवी रख दिया करते थे, उनसे सोना गोल्ड लिया करते थे, उनसे सिल्वर लिया करते थे, ठीक है, छोटे मोटे होते थे वो अनाज में काम चल जाया करता था, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या करेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वुमेन का क्या रोल रहा है अगेरियन सोसाइटी में, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। तो अब हम देखेंगे कि वुमेन्स का रोल कैसा था। Women and man had to work, तो जो मैन और वुमेन होते थे वो दोनों ही बराबर का काम किया करते थे। अगर मैन टिल्ट करने का काम कर रहा है तो वो सीड्स को सो करने का काम करती थी, अगर वो इरिगेट कर रहा है तो वो वीडिंग का काम किया करती थी, जो बाकी के अननेसेसरी प्लांट ग्रो हो जाते हैं ना खेतों के अंदर, तो उसको साइड में उखाड़ के फेंकना, उसकी साफ सफाई करती थी, ठीक है। उसके बाद जब हार्वेस्ट करने का टाइम आ जाता था, फसल पक जाती थी, तो दोनों मिलकर हार्वेस्टिंग किया करते थे। फिर मैन उसको सेल करने के लिए जाता था तो पीछे से घर वो संभालती थी, दोनों का बराबर का काम हुआ ना। तो women and man had to work shoulder to shoulder, कंधे से कंधा मिलाकर काम चलते किया करते थे दोनों। So so a gendered gendered the segregation between the home for women. पहले बहुत टाइम पहले ये माना जाता था कि वुमेन का काम होता है सिर्फ वो घर की देखभाल ही करेगी, घर का चूल्हा चौकी करेंगी, उसके अलावा कोई काम नहीं कर। तो वुमेन को बहुत ज़्यादा बाउंड करके रखा जाता था, लेकिन धीरे धीरे ये सिचुएशन चेंज हो जाएगी एंड द वर्ल्ड, और जो अंदर का काम होगा, घर का काम होगा, वो सारा औरतें करेंगी, और जो बाहर का काम होगा वो मैन किया करेंगे। It was not possible in the context, लेकिन आज के टाइम में ये बिल्कुल ही ऑपोजिट हो गया। ऑपोजिट इन द सेंस कि आज औरतें भी हर फील्ड में अपने आप को आगे आकर के और अपना कंट्रीब्यूशन दे रही है। But the bias related to man biological functions did continue. Artisan task such as the spinning yarn, Shifting and the kneading clay for the pottery and the embroidery were among the many aspect of the, ऐसा नहीं था कि नीटिंग का काम होता था। नीटिंग क्या होता है, वो जो स्वेटर वगैरह बुनते हैं, पॉटरी का काम होता है। तो अगर मैन ने पॉट बनाया है तो वो उसको आग में पकाने का काम किया करती थी, पकाने के काम में फिर उसमें जो भी थोड़ी बहुत वो आर्ट वगैरह करनी होती, डिजाइन बना होता, तो वो दोनों मिलकर बनाया करते थे। तो बहुत सारे काम ऐसे होते थे जिससे कि दोनों मिलकर काम करते थे। विमेन वर कंसिडर द, देखो यहां से क्वेश्चन आता है, women were consider an important resource in the agrarian society. Agrarian society में विमेन का बहुत बड़ा रोल था, एक इंपॉर्टेंट सोर्स माना जाता था विमेन के रोल को, राइट। और the they were they were child bearer in a society depend on the labour. तो पहले but because they were child bearers, तो एक इंपॉर्टेंट सोर्स समझा जाता था क्योंकि वो चाइल्ड बियरर का मतलब होता है बच्चे पैदा भी करती थी और साथ में घर के काम वगैरह भी किया करती थी, तो एक इनका अपना ही रोल होता था, राइट। अब हम करेंगे नेक्स्ट पर बात करते हैं। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे फॉरेस्ट एंड द ट्राइब्स की। Apart from the intensively cultivated land, India had the huge swath of the forest, dense forest. अगर हम बात करें, ठीक है, ये तो सारी हमने प्लेन एरियाज की बात करी, सारी चीजें हमने जान ली, गांव के बारे में जान लिया, अग्रेरियन सोसाइटी के बारे में जान लिया, पूरा का पूरा टाइप्स ऑफ एग्रीकल्चर जान लिए, कितने टाइप की कल्टीवेशन हुआ करती थी, ठीक है, ये सब कुछ जान लेने के बाद इसके अलावा कुछ और इसमें जानना है और वो है फॉरेस्ट्री एरिया के बारे में। डेंस फॉरेस्ट एरिया होता था जहां पर लोग रहा करते थे, तो जंगल में रहने वाले लोगों को क्या कहा जाता था, जंगली कहा जाता था। जैसे हम आमतौर पर ऐसे बोल देते हैं कि जैसे कोई खाना खा रहा है, उसका खाना गिर गया है, तो कितने कैसे तुम जंगलियों की तरह खाना खा रहे हो। कई बार ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है कि एकदम जानवर बन गया, एकदम जंगलियों की तरह बिहेव कर रहा है, पागल हो गया ये, ऐसे बोलते हैं ना। लेकिन एक्चुअल में जो जंगली वर्ड होता है ना, वो किसको बोला जाता है, जो उनको बोला जाता है जो जंगल में रहते हैं और जो फॉरेस्ट एक्टिविटीज करते हैं, राइट। जंगल और the scrubland, that is Kharbandi, exists all over the eastern area, Central Asia, northern India, including the Tarai on the Indo-Nepal border. ये ये जगह ऐसी होंगी, झारखंड हो गया, and in peninsular India down the Western Ghat and the eastern Deccan plateau. ये जो एरियाज होंगे यहाँ पर डेंस फॉरेस्ट पाए जाएंगे, ज़्यादातर जंगल ही पाए जाते हैं और वहाँ पर लोग भी रहते हैं जो फॉरेस्ट एक्टिविटी करते हैं, फ्रूट कलेक्ट करना, जो है रूट कलेक्ट करना, फ्लावर्स कलेक्ट करना, बीज जो होती है मतलब हनी बी जो होता है आपका शहद हनी होता है, ठीक है, वो कलेक्ट करना, साथ में जो सिल्क वॉर्म्स होते हैं उनको कलेक्ट करना, बहुत सारे ऐसे जंगलों में काम होते हैं जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स ही करते हैं। तो forest dwellers were term the jangli, तो इनको क्या कहा जाता है, जंगली कहा जाता है। As their livelihood came from the gathering, forest produce, hunting and gathering, shifting agriculture. तो वो हंटिंग गैदरिंग भी, शिकार वगैरह भी करते हैं, साथ साथ में वो शिफ्टिंग एग्रीकल्चर भी करते हैं। अब ये शिफ्टिंग एग्रीकल्चर क्या होता है, सुनो मेरी बात। जो जो जैसे उसमें रहते हैं ना, जंगलों में रहते हैं, ठीक है, तो वो क्या करेंगे, कुछ टाइम के लिए जैसे यहाँ पर रहे वो जंगल में, ठीक है, एक एरिया में रहे, वहाँ पर थोड़ी बहुत कल्टीवेशन की उन्होंने अपने खेतों में, लेकिन यहाँ पर धीरे धीरे सॉइल की फर्टिलिटी कम होती चली जाती है, तो वो क्या करते हैं, दूसरी जगह पर अपने खेत बना लेते हैं जहाँ पर अभी तक कोई खेती नहीं हुई थी, ताकि वहाँ पर सॉइल की फर्टिलिटी ज़्यादा है और उनका प्रोडक्शन अच्छा निकले। तो इस तरह से वो पहले थोड़ी जगह पर रहे, वहाँ पर कल्टिवेशन की, यहाँ खत्म हो गई सॉइल की फर्टिलिटी, दूसरी जगह चले गए, दूसरी जगह पर साफ सफाई करी, फॉरेस्ट को क्लियर किया, यहाँ पर कल्टीवेशन कर ली। तो इस तरह की खेतों क्या बोलते हैं, शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहते हैं, ठीक है। हंटर और गैदर गैदरिंग भी किया करते थे। These activities were largely season specific. अब ये जो एग्रीकल्चर, ये जो एक्टिविटीज करते थे ना, ये जो है वो सीजनली, सीजन स्पेसिफिक होता था। सीजन स्पेसिफिक का मतलब होता है जैसे गर्मियों में क्या करते थे, गर्मियों में ज्यादातर गर्मियों वाले काम करते थे, समर वाले काम करते थे। रेगुलर हंटिंग, देखो regular hunting expedition enables emperor developer. अब गर्मियां होंगी तो गर्मियों में ना फिशिंग बहुत अच्छी होती है, राइट। ये लोग जाएंगे और वहां पर फिश करेंगे, फिश फिशिंग करेंगे, मतलब मछलियां पकड़ने का काम करेंगे। दूसरे अगर हम बात करते हैं किसकी कि जो विंटर सीजन होता है, तो विंटर सीजन में हंटिंग गैदरिंग बहुत ज्यादा अच्छी होती है, है ना। तो इस तरीके से ना अलग अलग सीजन में अलग अलग काम होते हैं। अब जैसे स्प्रिंग सीजन होता है या फिर बरसात का मौसम होता है, बरसात के मौसम में उनको बहुत तरह की जैसे फ्लावर्स हो गए वो ब्लूम करने लग जाते हैं, हरी भरी खेती हो जाती है। तो ये क्या करेंगे, सीजनल टास्क करेंगे इस तरीके से, राइट। नेक्स्ट बात करते हैं जमींदार। तो द जमींदार वर्दा, तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि जमींदार का रोल लिखने के लिए आ जाता है पूरा पैराग्राफ, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। Zamindar were a class of the people in the countryside, they lived off agriculture but did not participate directly. तो जमींदार जो है वो खुद जाकर के पार्टिसिपेट नहीं करता था, मतलब खुद खेतों में कल्टीवेशन नहीं करता था, उनके साथ में बहुत सारे लोग ऐसे होते थे जो उनके खेतों में जाकर काम किया करते थे। So they were landed the proprietors proprietors who had also enjoy the certain social and the economic privileges. तो इनका गांव में अपना ही एक रुतबा होता था, अपना ही इनका एक दबदबा होता था, सबसे हाई प्रायोरिटी पे रखे जाते थे, इनका कहना सबको मानना होता था। कहने का मतलब जमींदार का रोल ये होता था कि बस उनके पास ज़मीन होती थी, गांव के मुखिया होते थे, हेड होते थे, ठीक है, सारी जो एक तरह से गांव की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी या जो भी गांव में एक्टिविटीज़ होती थी वो सारे इन्हीं के अंडर में हुआ करती थी, ठीक है। तो ये होते थे। Land revenue system, land revenue revenue from the land was economic uh, mainstay of the Mughal Empire. Mughal Empire का सबसे जो रेवेन्यू uh, आता था वो एग्रीकल्चर से आता था, इन्हीं से इनकी इनकम हुआ करती थी मुगल एम्पायर्स की, मुगल एम्पायर में। So these apparatus including the office drafter, तो इसका जो पूरा का पूरा लेखा जोखा रखने के लिए या रिकॉर्ड रखने के लिए एक दफ्तर हुआ करता था, उसमें एक मुनीम जी हुआ करते थे। मुनीम जी सारा का सारा लैंड रिकॉर्ड रखा करते थे, किसके किसके पास लैंड है, किससे कितना लेना है, किसको कितना देना है, वो सारा लैंड रिकॉर्ड जो है वो आ, मुनीम रखा करते थे। Land revenue arrangement consist the two stages. तो लैंड रेवेन्यू दो तरीके से लिया जाता था, जिसका नाम था एक तो असेसमेंट था और दूसरा क्या था, एक्चुअल कलेक्शन। जितना लोगों से लेना होता था, जिसके पास जितनी जमीन होती थी उसको उसी हिसाब से रेवेन्यू देना होता था। एक होता था कि आ, हासिल करना, कि तुमने ये नहीं दिया तो अब उनको हासिल करना होता है। कि कई बार ऐसा होता था कि फार्मर की जो कल्टीवेशन है या जो प्रोडक्शन है वो अच्छा नहीं निकला, भाई ठीक है हम तुम्हें अगली बार दे देंगे, ठीक है। लेकिन कई बार ऐसा होता था फार्मर देते भी नहीं थे, तो उसको एक्चुअल में जो हासिल करना होता है ना कि मुझे ये चीज़ हासिल करनी है, तो उतना उनको वो चीज़ देकर लेनी पड़ती थी फार्मर से, और इस तरह से कलेक्शन करके वो स्टेट गवर्नमेंट को देते थे, यानी कि मुगल रूलर्स को देते थे। अब बात करते हैं किसकी, the Mughal empire consolidated power and the resource from the empire Ming. Mughal empire consolidated power, Mughal के पास में ठीक है पावर थी सारी, लेकिन ऐसा नहीं था कि खाली उनके उनके जो है अगेरियन सोसाइटी से ही काम चलता था। तो बहुत सारे ट्रेडिंग रिलेशन बाकी अलग अलग कंट्रीज के साथ भी थे। जैसे बात करें किसकी, बात करें मुगल एम्पायर के ट्रेडिंग रिलेशन की, तो उनके साथ किस किस के साथ रिलेशन थे, मिंग के, जो पहले मिंग हुआ करता था, आज का चाइना है, सफाविद जो पहले सफाविद हुआ करता था, आज का ईरान है, ऑटोमन जो आज का टर्की है, during the sixteen and the seventeen century. तो इनके साथ में उनके अच्छे रिलेशन थे और यहाँ से भी ट्रेडिंग किया करते थे। वोयाजेस ऑफ द डिस्कवरी, तो इसी के साथ में ना डिस्कवरी स्टार्ट हो जाती है अलग अलग जगहों की। जैसे हम बात करें कि इसकी अमेरिका की, तो यूएस को जो है अमेरिका को डिस्कवर किया गया था कब, 1942 में, ठीक है। किसने किया था, क्रिस्टोफर कोलंबस ने, ठीक है, क्रिस्टोफर कोलंबस ने। और हम बात करें किसकी, नाइनटीन फोर्टीन नाइनटी एट की, तो इंडिया को डिस्कवर किया गया था, ठीक है, ये किया गया था यूएस को, अमेरिका को, ठीक है, अमेरिका को। और उसके बाद इंडिया को डिस्कवर किसने किया था, नाइनटी फोर्टीन नाइनटी एट में वास्को द गामा। किसने किया था, वास्को द गामा, ठीक है। नए नए डिस्कवरीज हो रही है। अब डिस्कवरी करने का क्या इंपॉर्टेंस थी या क्यों की जा रही थी ये, क्योंकि अलग अलग जगहों की जब डिस्कवरी करेंगे वहां पर पता चलेगा कि ये चीज यहाँ पर अच्छी है, ट्रेड इसी से बढ़ता है। तो सबसे पहले पुर्तगाल आएंगे, वास्को दा गामा आएगा इधर, पुर्तगाली तो था वो, जब इंडिया में आएगा कालीकट पर उतरेगा, केरला के कालीकट पर, वहां देखा कि स्पाइसेस बहुत अच्छे हैं, बस उनको तो वहां से स्पाइसेस मिल गए, स्पाइसेस मिल करके वो अपनी कंट्री में उसको सेल किया करते थे, फिर आते थे यहाँ से स्पाइस ले जाके और फिर वहां करते थे।
ऐसे बाहर के लोग जो हमारी कंट्री में आते थे और हम दूसरी कंट्री में जाते थे। तो नए नए डिस्कवरी से फायदा ये हुआ कि हमें नई नई चीज़ों को जानने का मौका मिला, और जब नई चीज़ें जानेंगे तो एक जगह से दूसरी जगह पर वो मूव ऑन होगी। लोग जानेंगे कि भाई इंडिया में ये फसल बहुत अच्छी होती है तो वहाँ के ग्रेन्स को उधर एक्सपोर्ट किया जाएगा, वहाँ की जो चीज़ें फेमस है उधर इंपोर्ट करवाई जाएगी इंडिया के अंदर। तो इसी से ही क्या होती है, नई नई डिस्कवरी से ये फायदा होता था। तो एक टेस्टमनी के अकॉर्डिंग बताया गया है, एक इटालियन ट्रैवलर थे जिस जिनका नाम था जियोवानी द कैररी, ठीक है, कैरेरी। तो आ, इन्होंने क्या किया, who pass through the India, जो कि इंडिया से पास होकर जाते हैं कब, 1690 में, provide a graphic account about the way silver travel across the globe reach India. इन्होंने कहा कि इंडिया में सबसे ज़्यादा सिल्वर कहाँ से आता है, क्योंकि इंडिया के पास सिल्वर बहुत ज़्यादा था, तो सिल्वर कहाँ से आता है, बाकी की अदर कंट्री से आता है, क्योंकि अदर कंट्रीज में सिल्वर माइंस है और इंडिया के पास में प्रोडक्शन, ग्रेन प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हुआ करता था। तो इंडिया से वो इंडिया से ग्रेन एक्सपोर्ट हुआ करता था और वहां से वो लोग सिल्वर दिया करते थे। इस वजह से इंडिया के पास सिल्वर बहुत थी, और सिल्वर की वजह से ही मुगल एम्पायर ने क्या किया, मुगल एम्परर्स ने सिल्वर कॉइन अपने टाइम में बहुत ज्यादा चलाए, ठीक है। तो अगर बात आती है कि मुगल पीरियड में कौन से कॉइन चला करते थे, तो आ जाएगा आपका सिल्वर कॉइन्स, ठीक है, सिल्वर कॉइन्स। नेक्स्ट, आइन ए अकबरी ऑफ अबू फजल अलामी। अब थोड़ा सा हम आइन अकबरी के बारे में बात करेंगे कि इतना सारा ये चीजें पढ़ ली, ये सारी चीजें हमें पता है कहां से पता चली, आइन अकबरी से। Ain Akbari is a is a compilation of the imperial regulations and the gazetteer of the empire. तो ये मुगल एम्पायर को जानने का सबसे अच्छा हमारे पास सोर्स होता है। So it is the part of the Akbarnama was completed. तो इसको अकबरनामा का एक पार्ट माना जाता है। अकबरनामा के तीन पार्ट थे और ये थर्ड पार्ट था। ये जो आईने अकबरी था ना, ये क्या था, थर्ड पार्ट था। तो इसको कंप्लीट किया गया 1598 में, after having a gone through the five revision. पांच बार इसकी रिवीजन की गई, कहीं कुछ गलती तो नहीं है, कोई मिस्टेक तो नहीं है, कुछ ऐड करना है, कुछ हटाना है, कुछ वो करना है, तो फाइव टाइम इसकी रिवीजन की गई, तब जाकर इसको पब्लिश किया गया। After that, Aine gives a detailed account the organization of the court, administration and the army sources, revenue and physical layout the provinces of the Akbar's empire literally. तो ये सारी चीजें हमें अकबर के बारे में पता चलती है कि अकबर ने अपने रीजन में किस तरह से एग्रीकल्चर करवाया, अग्रेरियन सोसाइटी के बारे में। तो आईने अकबरी से बहुत कुछ इंफॉर्मेशन हमें मिलती है। तो ये था हमारा आज का चैप्टर। आई होप आपको सारी चीजें बहुत ही ईजिली तरीके से समझ में आ गई होगी, और अगर समझ में आई है कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा जरूर। वैसे तो आप करते नहीं हो, बट फिर भी मैं आपसे कहना चाहूंगी कि आप आ, को अगर अच्छे अच्छी लगी है वीडियो, कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। और इसी तरह की वीडियो जो है वो हम लाते रहेंगे आपके लिए बहुत ईजी तरीके से। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और इसको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को तक अपनी पहुंचाना है, और फटाफट से बेल आइकन को प्रेस कर लेना है, ताकि जब जब हमारी अभी बोर्ड एग्जाम आने वाले, जब जब हमारी वीडियोस आएंगी, सेशंस आएंगे, वैसे वैसे आपको नोटिफिकेशन मिलती जाएगी। क्लियर? मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.